नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बात कर रहे हैं आज मांगलिक कुंडलियों की। जिनकी मांगलिक कुंडली होती है उनके माता-पिता बहुत परेशान रहते हैं। और मैं अगर कुछ बताने लगूं कि कहाँ मंगल होते हैं तो आपकी कुंडली में मांगलिक हो जाती है आपकी कुंडली, तो वो बहुत सारे आपने वीडियो देखे होंगे, बहुत सारी जानकारी हासिल की होगी। और माता-पिता भी अपने बच्चों की कुंडली बहुत जगह ज्योतिषियों को दिखा चुके होते हैं, जहां उन्हें पता चलता है कि उनके बच्चों की कुंडली मांगलिक है। मंगल जब खराब होते हैं तब मंगल मंगल जब आपके लगन में होते हैं तो कुंडली आपकी मांगलिक हो जाती है। तो ये तो बहुत छोटी सी बात हो गई। अब लोग बाग सब मंगल का उपाय करने लगते हैं, लेकिन उतना ही पर्याप्त नहीं है कि आप मंगल का उपाय करें तो आपकी मंगल दोष हट जाएगा। मंगल दोष जब होता है कुंडली में तो माता पिता परेशान रहते हैं, बच्चे खुद परेशान रहते हैं। ख़ास तौर से जब मंगल खराब होते हैं तो आपकी खाली शादी ब्याह का ही मामला ख़राब नहीं करते हैं, प्रॉपर्टी को लेकर, मकान बनाने को लेकर, प्लॉट खरीदने को लेकर बहुत सारी चीज़ों में आपके दिक्कतें खड़ी करना शुरू कर देते हैं। तो और ख़ास तौर से विवाह में तो देरी विलंब होते चले जाना बहुत मुश्किल है। और विवाह अगर मांगलिक की शादी हो भी जाए किसी गैर मांगलिक के साथ, तो फिर उनकी शादी आगे चल के टूट जाती है, तलाक वगैरह की नौबत आती है, झगड़े चालू होते हैं, कोर्ट केस चालू होते हैं, बहुत कुछ होता है। तो इसके लिए आपको आज एक बहुत छोटा सा उपाय बताने जा रही हूँ जो बहुत सटीक है। आप ये मान सकते हैं कि ईश्वर सबसे बड़ा है, वो सबसे बड़े हैं, ग्रह दोष जो हमारे होते हैं वो ही मिटाते हैं। तो आपको जो आज छोटी सी मैं जानकारी देने जा रही हूँ वो छोटी सी जानकारी है। उस छोटी सी जानकारी से आपको बहुत अच्छा जीवन साथी मिलेगा, आपके सुंदर योग बनने शुरू हो जाएंगे शादी के, बहुत अच्छा जीवन साथी मिलेगा जो आपका मान सम्मान करे, आपका केयर करे, आपको सच्चा प्यार करे। तो करना क्या है आपको, ये सोमवार के उपाय हैं। नौ सोमवार आपको ये उपाय करना है। आपको किसी भी सोमवार से शुरू कर लेना है, शुक्ल पक्ष के सोमवार हो तो बहुत अच्छी बात है। आपको सुबह या शाम का समय सेलेक्ट करना है, सुबह करें या शाम को करें, लेकिन एक ही टाइम नौ सोमवार तक रखें। तो माँ पार्वती का एक चित्र लें, सामने एक चौकी पर माँ पार्वती का चित्र रखें। भगवान शिव के साथ हो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। और पूर्व की तरफ मुंह करके बैठ जाएं, माँ पार्वती को पूजा करें, धूप दीप करें, उनकी उनको नैवेद्य चढ़ाएं। अब आपको जो तीन चीज़ें चाहिएगी वो है सात सिंदूर की डिब्बिया, सात बिंदी के पत्ते और साथ ही आपको मेहंदी की पुड़िया चाहिए, माने कुप्पी चाहिए आपको मेहंदी की जो लगाने वाली होती है। वो आप माँ पार्वती को अर्पित करें। अर्पित करने के बाद आपको एक मंत्र जप करना है जो आगे स्क्रीन पर आ रहा है। उस मंत्र को आपको 108 बार जप करना है।
मंत्र का जप करने के बाद आप प्रार्थना करें माँ पार्वती के आगे, भगवान शिव के आगे कि आपका विवाह शीघ्र से शीघ्र हो और जो मंगल दोष है वो दूर हो जाए और आपको परफेक्ट जीवन साथी मिले। अब आपको विनती प्रार्थना करने के बाद आपको सात सुहागन महिलाओं को, ये सात जो चीज़ें हैं आपके पास, तीन चीज़ें जो हैं सात तरह की, ये आपको उनको महिलाओं को अर्पित करनी है। सात सुहागन महिलाओं को आपको अर्पित करनी है। और ये आप अर्पित करने के बाद लड़की हैं तो आप महिलाओं को सिंदूर की डब्बी खोल के उनके माथे पर तिलक भी कर सकती हैं, टीका लगा सकती हैं मतलब। और लड़का है अगर आप मांगलिक तो फिर आप उनको अर्पित कर दें, दे दें उनको, बस समर्पित कर दें। ये जो मंत्र आपके सामने आ रहा है, यही आपको 108 बार जप करना है। मंगल का मंत्र है माँ गौरी का, ये आपको जप करना है। ये आपको आप सात नौ सोमवार को करें, सात चीज़ें ये इसी तरह से अर्पित करें। देखेंगे आप कि आपका विवाह शीघ्र से शीघ्र तय हो जाएगा। और हाँ, एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि जब भी शादी करें, मांगलिक लड़की है या मांगलिक लड़का है, माता पिता ख़ास तौर से इस बात की ओर ध्यान रखें कि आप कुंडली मिलान करके ही शादी करें, अन्यथा बाद में किसी प्रकार का अनर्थ हो, झगड़े, तलाक, कोर्ट कचहरी या किसी एक की मृत्यु हो जाना दो लोगों में से, ये सब बाद में ना हो। इसलिए जब भी करें कुंडली मिलान करके करें। और ख़ास तौर से मांगलिक लड़के का मांगलिक लड़की से ही शादी हो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मांगलिक लड़का और मांगलिक लड़की की ही शादी आगे चल के निभती है। गैर मांगलिक से शादी निभना बहुत मुश्किल हो जाता है, बहुत सारी टूटना आती है, बहुत सारी परेशानियाँ आती हैं। तो आपका वैवाहिक जीवन सुखी रहेगा। और अगर जो ये मंत्र है जो स्क्रीन पर आ रहा है, ये मंत्र आप नित्य ही जप करते रहें, हमेशा जप करें। ये खास तौर से, विशेष तौर से मैं मांगलिक लड़के और लड़की के लिए कह रही हूँ कि आप नित्य अगर जप जप करते हैं, क्योंकि ये वीडियो मैंने बनाया ही मांगलिक लड़के लड़कियों के लिए है, तो आप नित्य इस मंत्र का जप करते रह सकते हैं। तो आप देखेंगे कि आपके वैवाहिक जीवन में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप पति पत्नी की बहुत सुखी वैवाहिक जीवन रहेगा और आ, किसी प्रकार की कोई परेशानी ज़िंदगी में आपके आएगी ही नहीं। तो आप भगवान शिव माँ पार्वती के का ये प्रयोग ज़रूर करें। अगर मांगलिक लड़का और लड़की हैं, माता पिता इस प्रयोग को कर सकते हैं, लेकिन संकल्प लेकर बच्चों के नाम से संकल्प ले लें आप बेटे या बेटी के, फिर उसके बाद से आप इस प्रयोग को कर सकते हैं उनके लिए। तो इस प्रयोग को ज़रूर करें, आपका वैवाहिक जीवन बहुत सुखी रहेगा। और कुंडली मिलान करके ही करें। मैं एडवांस में ही आपको शुभकामनाएं देती हूँ कि नौ सोमवार आपके पूरे होते होते ज़रूर ये काम हो जाएगा। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और वीडियो उन लोगों तक पहुंचाएं जो इस के ज़रूरतमंद हैं। और कमेंट बॉक्स में भी जय माँ पार्वती या हर हर महादेव ज़रूर लिखें। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप ज़रूर इस प्रयोग को करें, आपको ज़रूर सफलता मिलेगी और मंगलदेव आपके नुकसान की जगह आपके सहाय हो जाएंगे। तो इस प्रयोग को अवश्य करें। मांगलिक लड़के लड़कियों के लिए छोटा सा उपाय है और करना चाहिए उनको, कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल के बाद आपका विवाह शीघ्र होगा। Thanks for watching.